हेलो दोस्तों, welcome back to Pi Study Circle. दोस्तों आज हम बात करेंगे बायोलॉजी के Syllabus के बारे में। तो बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि सर कौन-कौन से चैप्टर हमें पढ़ने हैं, कौन-कौन से नहीं पढ़ने। तो यहाँ पर जो आपका Syllabus है वो दो चीज़ों में बांटा गया, एक TMA में और एक पब्लिक एग्जाम में। तो जो TMA के अंदर है फोर्टी परसेंट Syllabus आपका TMA के अंदर कवर है और सिक्सटी परसेंट आपका जो Syllabus है पब्लिक एग्जाम के अंदर कवर किया गया है। टोटल यहाँ पर बात करें हम थर्टी वन चैप्टर हैं बायोलॉजी के अंदर, तो आपको थर्टी वन नहीं पढ़ने हैं। जो कुछ चैप्टर आपके जो TMA वाले हैं आपके पब्लिक एग्जाम में नहीं आएंगे, आपके केवल TMA बनाने के काम आते हैं। TMA जो जिन बच्चों को जमा करने हो तो TMA बने बनाए हमसे ले सकता है। इन चैप्टर्स के हमने TMA बना करके बच्चों को, बच्चों को हम प्रोवाइड करते हैं, साथ में हमने अपने चैनल पर भी Upload कर रखे हैं। अब बात करते हैं पब्लिक एग्जाम की। पब्लिक एग्जाम कौन से होते हैं? जो April और October में बच्चे एग्जाम देते हैं वो पब्लिक एग्जाम होते हैं। तो पब्लिक एग्जाम में केवल आपको यही चैप्टर पढ़ने हैं, TMA वाले चैप्टर आपके एग्जाम में नहीं आएंगे, तो इनको पढ़ के अपना टाइम वेस्ट बिल्कुल भी ना करें। आपको केवल पब्लिक एग्जाम वाले ही पढ़ने हैं। अगर आप पब्लिक एग्जाम के चैप्टर अच्छे से पढ़ ले, पढ़ लिया आपने तो फिर आप जो है TMA वाले चैप्टर भी पढ़ सकते हो। अब पढ़ने का तरीका मैं आपको बता दूं, क्योंकि समय बच्चों के पास काफ़ी कम रहता है और ये कंटेंट बहुत ज़्यादा रहता है, तो आपको पढ़ने का तरीका क्या है, आप पिछले दो या तीन साल के पेपर उठाओ और उनके अंदर देखो कौन-कौन से कौन-कौन से टॉपिक सबसे ज़्यादा रिपीट हुए हैं, उन्हीं टॉपिक को इन चैप्टर से उठाओ और उनको अच्छे से प्रिपेयर कर लो। उसके आसपास के टॉपिक भी उठा के उनको भी अच्छे से प्रिपेयर कर लो। इस तरह से आप कम टाइम में ज़्यादा अच्छी अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। NIOS के अंदर जो चीज़ें बहुत ज़्यादा रिपीट होती हैं, तो जो लॉन्ग क्वेश्चन, जो आपके लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं, जिन टॉपिक से आते हैं, हर बार ज़्यादातर उन्हीं को वो रिपीट करते हैं। तो आप पिछले साल के पेपर उठा करके उनसे अपनी अच्छी से तैयारी कर सकते हो। इसके अलावा जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम चैनल पर लेके आ रहे हैं, चैनल पर आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी तुरंत आ जाएंगे आपके एग्जाम से पहले पहले। तो चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, बेल आइकन प्रेस करके रखना और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और आपको केवल ध्यान रहे TMA वाले चैप्टर नहीं पढ़ने, केवल पब्लिक एग्जाम वाले चैप्टर ही पढ़ने हैं और बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपके लिए लेके आ रहे हैं। तो एक बार अगर आपको किसी और सब्जेक्ट के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह चाहिए तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए keep study in Pi Study. Thank you so much and good bye.